और अपने आप को सब्सक्व कर ना दवाब डादा है कि वो यह सब चिजों से दूर रहे या क्या है पुरी बात आयो निजदा दे इसको ए भी लोगई So hello and welcome to FIFA 4 मैं हूँ आपके साथ आपकी दोस्त और इशो की host दिपिल स्वाइ यह बताना बिल्कुल भी गरत ने हुआ कि दिपिका करकर तेलेविजिन की दुनिया की एक ऐसी नाम है जिनके लिए कोई खास इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है इनका नाम ही काफी है इनका नाम ही बयान कर देता है कि आखितकार यह इंसान कौन है मैं आपको बता दो बिग बॉस के बाद से दिपिका करकर को काफी जादा नेम पे मिल चुका है इसे पहले गुप सफ्वाल सिमार का करे के दिपिका करकर का काफी नाम सामने आया था लेकिन इस बेच जब इनकी शादी तूटी फिन ने सेकंड मैरेज किया शोयव से तब बहुत सारी बाते बने लेकिन कहते हैं कि पिछली बातों को बुला के नई शुरुआत करना ही जिन्दगी नागे बढ़ने का दूसरा नाम होता है तो वही दिपिका करकर ने भी सेम चिसकी और शोयव भुभैम के साथ अपनी दुश्री शादी करकर अपनी जिन्दगी को एक नया पैगान से शुरुआत की हैं जिस बात को दोनों पैरेंस ने रोगोसाइटी फैमिली इस ने सपोर्ट किया एकसेप्ट किया और दोनों का इंग तैमिंग दिया में जूल 1 की तो तो दिपिका को व्लॉग सामने आता है इस बाएक मेडिया इंट्रक्शन के वाब का एक बात सामने आता है जहां पे हों वने कि यह कहम क्यों तो फूल करना चालती हूं मैं कूष्ट कर दूनी बात बात यह धे और बच्चों की जितने हुट चुटे-चुटे मेमरी जे सब चीज को अपने सीन से समेट के रखना चाहती है वह यादों को समेट के रखना चाहती है कि मैं चाहती हूं कि चार पास साल तक जब तक मेरा बड़ा नहीं हो देता जब तक टेलिविजन इडिस्ट्री में लॉट तो ही मैं इस चिस्त को आगे बड़ाऊंगी और पात साल गैप करने के बाद यह थोड़ा मुश्किल हो जाता है वापसी करना लेकिन ऐसे बहुत सारे एक्टर और एक्ट्रिस के एक्जाम पर हमारे सामने हैं जिनोंने काफी समय बाद टेलिविजन में वापसी किया और इन इनोंने वापसी किया और इतना नेम पी मिलगा कि घर-घर का लोग प्रियर शो बन चुका है वैसे बारे में बात कर रही थी मैं इस टेट्मेंट पर आपको क्या रियाक्शन मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएगा फिलागे लिए पस इतना ही और खबरों के लिए आप द